दोस्तों, ये जो आप जड़ी बूटी देख रहे हैं ये मकोई है। इसके बारे में ही आज की वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को मलेरिया या कामला रोग के कारण लीवर खराब हो गया हो तो ये जड़ी बूटी आपके लिए अमृत के समान काम करेगी। इसके अलावा भी ये मकोई बहुत सारी बीमारियों को दूर करती है। इस पर सफ़ेद रंग के पांच पंखुड़ी वाले पुष्प लगते हैं। पुष्प के बाद इस पर छोटे-छोटे फल लगते हैं जिसे पीलू से जानते हैं। आयुर्वेद के पौराणिक शास्त्रों में काकमाची से मकोई से पहचान मिली है। हिंदी में और उर्दू में मकोई कहा जाता है, गुजराती में पीलूड़ी कहते हैं और बंगाली में काकमाची कहते हैं। इसका अंग्रेजी नाम कॉमन नाइट शेड और वैज्ञानिक नाम सोलेनम अमेरिकेनम है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। फलों के रंग भेद से मकोई दो प्रकार की होती है। एक पर लाल रंग के फल लगते हैं और दूसरी पर काले रंग के फल लगते हैं। दोनों प्रकार की मकोई के पुष्प एक समान ही होते हैं। काले फल वाली मकोई गुणों में श्रेष्ठ होती है। इसके पत्रों में प्रोटीन, वसा, खनिज, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, फास्फोरस और लोह जैसे तत्व पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें कैरोटीन, विटामिन सी और निकोटिनिक नाम का अल्म भी होता है। मकोई तीनों दोषों को दूर करती है। ये स्निग्ध होती है और थोड़ी मात्रा में गर्म होती है। गर्म होने से वात रोगों को दूर करती है। तिक्त और कड़वी होने से पित्त और कफ का नाश करती है। मकोई लीवर की रामबाण औषधि है। ये कामला रोग को दूर करती है। इसके अतिरिक्त ये कफ को मिटाती है, दर्द को दूर करती है और न भरने वाले घावों को शीघ्र भरती है। इसके फल का सेवन करने से पेशाब खुलकर आता है, जिसके कारण मूत्रावरोध दूर होता है और पेट में पानी भरने की समस्या भी दूर होती है। दोस्तों, हजारों और लाखों की दवाई के खर्च करने पर भी जो फायदा आपको नहीं मिलता, ये इस मकोई के पौधे के उपयोग करने से आपको सरलता से मिल जाता है। श्वास, खांसी और दमा में मकोई बहुत ही लाभकारी और बेहतरीन औषधि है। इसके लिए इसके पुष्प और फलों को इकट्ठा करें और एक एक गिलास पानी में धीमी आंच पर पकाएं। जब एक चौथाई शेष रहे तब ठंडा होने के बाद छानकर 10 से 30 एम एल की मात्रा में सुबह शाम सेवन करें। कुछ दिनों तक लगातार इसका इस प्रकार से सेवन करते रहने से श्वास रोग में बहुत ज़बरदस्त आराम होता है, कफ बाहर निकल जाता है और श्वास नलिका में जो सूजन आ गई हो वो भी दूर हो जाती है। इसके पत्तों की सब्जी या साग बनाकर खाने से भी बहुत आराम होता है।
दोस्तों, इसके पके हुए फलों को शहद के साथ रोजाना पाँच से दस ग्राम की मात्रा में सेवन करने से टीबी खत्म होता है। मकोई कामला रोग की एक जबरदस्त जड़ी बूटी है। कामला रोग होने पर मकोई के पूरे पौधे यानी 10 ग्राम की मात्रा में इसके पंचा को लेकर एक गिलास पानी में धीमी आंच पर धीरे धीरे पकाए। जब एक चौथाई शेष रहे तब इसमें से 15 से 20 एम एल की मात्रा में सुबह शाम सेवन करें। इस प्रकार इसके लगभग 15 दिनों के प्रयोग से कामला रोग में ज़बरदस्त फायदा होता है। अगर आपको ये पौधा ताज़ा मिल जाता है तो इसका रस निकालें और कपड़े से छान कर 10 से 15 एम एल की मात्रा में पिए, इससे भी ज़बरदस्त फायदा होता है। दोस्तों, इसके ताज़े रस का रोजाना सेवन करने से यकृत बलवान बनता है। यकृत के सारे विकार और रोग नष्ट हो जाते हैं। मकोई के पाउडर को धीमी आंच पर पानी में उबालें और इसमें से 20 से 30 एम एल की मात्रा में ले। इसके साथ सेंधा नमक और जीरा मिलाकर रोजाना सेवन करने से भी यकृत बलवान बनता है और प्लीहा की वृद्धि रुक जाती है। दोस्तों, मकोई का उपयोग आप त्वचा रोगों पर आसानी से कर सकते हैं और फायदा ले सकते हैं। अगर किसी को दांत, खाज और खुजली की समस्या होती है तो मकोई के हरे फल को पीसकर लगाए, इससे जल्दी ही दांत की छुट्टी हो जाती है। इसके अलावा मकोई के ताज़े पत्तों का एक पेस्ट बनाएं और प्रभावित स्थान पर रोजाना त्वचा पर लगाएं। इससे भी दांत, खाज, खुजली, गीली खुजली और पामा जैसे विकार नष्ट होते हैं। इसके पत्थरों का लेप रोजाना लगाने से कुष्ठ रोगों का भी शमन होता है।